उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में सड़क दुरगटनाय थमने का नाम नहीं ले रही है। खचे उड़ गए, हाथ से के बाद सड़क बाधित हो गई। वहीं सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने JCB की मदद से शवों को कार से बाहर निकाला और फिर से सड़क को चालू कराया। बताया जा रहा है कि ये हाथसा कार ड्राइवर की लापरवाही से हुआ। इस हाथसे में कार सवार चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई जबकि कार में लदी दो भीड़ भी हाथसे का शिकार हो गई। वहीं हादसे के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने कार में फंसे सभी शबों को बाहर निकाला और पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया कि उन अचाए था को अचाए भी अचाए दान के सभी तो सफेशियर अचाए है कि इसकी अचाए यह जा रहे थे और किनी लोग मरें इसमें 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 गाड़ी इनोवा है जो लखनौ की ठाकूर गंज की है इसके रहने वाले भी समोत ठाकुर गिंद्पेई है और इसके पर बात हो गए यह गारी आ रही थी अध्या से लखनों की तरफ जा रही थी और अचानक से इनका गारी से लिए अंतरा इनका खो गया और यह गारी वांग साइड में आ गई और उधर लखनों से अध्या की इस हाथसे पर सीम योगी अधित्तेनाथ ने टूइट करते हुए दुख जताया है बता दें कि बारा बंकी में ऐसी सड़त दुरघटना पहली बार नहीं हुई है बलकि पिछले छे महीने में ऐसे पांच हाथसों में कई लोग अपनी जान गवा चुके हैं यह हाथसा लखनाउ अयोध्या हाईवे पर सफदरजंग पलहरी पशु बाजार के पास हुआ है जिसमें पूरी गलती कार ड्राइवर की बताई जा रही है कार ड्राइवर की लापरवाही से चार लोगों की मौत हो गई मरने वालों में सभी लखनाउ के रहने वाले थे